हेई नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक और नहीं वीडियो में स्वागत है तो आज की वीडियो में यहां पर में अपडेट आ गया है मियू आई टैन का जो कि है लेटेस्ट ग्लोबल बीटा का अपडेट जो कि आपको देखने का मिल जाता है आट बारा सथाइस तो यहां प कीगा हो सकता है अभी यह नायटली मेरे में दिखा रहा है तो हो सकता है आपका अपडेटर एप से अभी अपडेट ना हो तो को इसके लिए TWRP recovery से custom recovery से यानि इसको flash करना पड़ेगा उसके बाद ही आपका update होगा 8-12-27 में या तो आप इसको wait कर सकते हो update next आने का हो सकता है hopefully आज आ जाए या कल तक आपको कोशिश रहेगी कि कल तक यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा वरना आज शाम तक आपको दो पक्का है कि यह update देखने को मिल जाता है तो watch new में भी यहाँ पर change log भी मुझे नहीं दिखाएगा क्योंकि यह बोला है permission नहीं है तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या क्या देखने को मिल जाएगा उसके लावा मैं आपको बजा देता हूँ Redmi Note 6 Pro के लिए उसकी वीडियो मैंने डाल रखी यही update में उसका लिंक आपको आई बटन में देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर पहले आप द चलेगी sound and vibration option जो मैंने आपको दिखाया था वो forced close हो जाएगा था बहुत सारे devices में उसको यहाँ पर इन्होंने fix करा है हालाग कोई नया feature नहीं दिया है लेकिन वह problem आ रही थी जिसको इन्होंने finally fix करके आपको यहाँ पर दिया है उसके लावा बहुत सारे devices में face unlock का option आ गय options में निकाल दिया है तो यह चीज काफी अच्छी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है उसके लावा मैं बता हूँ तो यहाँ पर नया कुछ खास feature तो नहीं आया है लेकिन आपको यहाँ पर जो बर्क्स है इसको इंप्रूफ किरा गया है जैसे की raise to wake वाले तो बहुत dość easily यहाँ पर raise हो जाता है और बहुत ही अच्छे से यहाँ पर work भी करने लगता है तो इस time तो बहुत ही अच्छे से work कर रहा है उसके लावा यहां पर wallpaper करूसल जो है उसमें पर इंप्रूफमेंट करा गया है तो यहां पर ये वाल पेपर करूसल वाले features को भी यहां पर सही करा गया है और इसमें improvement करा गया है ताकि यह अच्छे से work करें तो यहां पर सीधी बात में बता हूं तो यार कोई नया feature आपको नहीं देखने को मिलता है लेकिन यहां पर पुराने features को इन्होंने improve करा है और यहां पर bugs को यहां पर fix करा है इन्होंने उसके लावर security app और सब app law के सब में fixation हुए हैं battery backup की बात करने तो battery backup भी पिछले update से यहां पर improve मुझे देखने में मिल रहा है तो पिछले update में battery backup ठीक ही ठाक हुआ था यहां पर battery backup को थोड़ा बहुर थीक किरा है जादा अभी भी इन्होंने सही नहीं करा है तो hopefully आगे चलके feature में यहां पर आपको battery backup में improvement देखने को मिलेगा तो यह देखने के बाद ही यहां पर पता चलेगा तो अभी तो यहां पर कुछ ज्यादा आपको improvement नहीं देखने को मिलता है उसके लावा app drawer भी आप देख सकते हो वह भी आपको यहां पर already देखने को मिलता है तो यहीं यहां पर update आपको देखने क तोड़े आपको यहां पर देखने को मिलते हैं camera कांदर तो यह चीज काफी अची है क्योंकि camera के quality बहुत जल्दी डिक्रीज हो रही थी है लेकिन यहां पर इंप्रूफकर रहे हैं तो यहां पर धीरे दीरे camera में भी ला रहे हैं उसके लावा camera मैंने आपको एक बार बताया भी था always on display वो चाइना के daily update बीटा में यहां पर आ गया है तो वो चीज काफी अच्छी है कि always on display का आपको यहां पर concept देखने को मिल जाएगा आपके Redmi Note 5 Pro या बहुत सारे devices में जिस जिसमें यहां पर इनेबल कर दे तो आज की वीडियो में बस इता ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक कर दीजे उसके लावा जो मीबेंड की आप लोग को डिमांड थी मीबेंड की कस्टम रोम की तो वह भी मैंने यहां पर करना सब्सक्राइब करके रखो मिलता हूँ आपको नेजी वीडियो में तब तक लिए जहन बंदे मातरम टेक केर बाइए